Assalamualaikum Dosto, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। सो आज की वीडियो में हम सऊदी अरब की कुछ बड़ी और इंपॉर्टेंट जो अपडेट आ रही है वो आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप तमाम दोस्तों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को अभी से लाइक कर दें। जो दोस्त चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए बढ़ते हैं अपडेट तरफ, पूरी की अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। दोस्तों पहली अपडेट ये है कि Saudi ministry of human resources की तरफ से अपडेट जारी करके बताया गया है कि सऊदी अरब के अंदर जितने भी इदारे हैं, जितनी भी कंपनियां हैं, तमाम को जोर देकर कहा गया है कि वो अपने वर्कर के साथ वर्क एग्रीमेंट Qiwa प्लेटफॉर्म पर ज़रूर से कर लें। जी दोस्तों, यहाँ पर तमाम कंपनियों को मिनिस्ट्री की तरफ से जोर देकर कहा गया है कि वो अपने वर्करों का वर्क एग्रीमेंट जो है वो Qiwa प्लेटफॉर्म पर ज़रूर से कर लें। इससे ये होगा कि अगर किस तरह का कोई कंपनी या वर्कर के बीच या कफील या वर्कर के बीच विवाद होता है, कोई लड़ाई झगड़ा होता है या फिर जो अधिकार है वो कंपनी या कफील वर्कर को नहीं दे रहा है, तो इस विवाद का जो भी मसला है वो मिनिस्ट्री जो है वो हल करेगी। हल करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाएगा। तो इसीलिए तमाम कंपनियों को, तमाम इदारों को ये कहा गया है कि आप अपने वर्कर के साथ Qiwa प्लेटफॉर्म पर वर्क एग्रीमेंट जो है वो ज़रूर से करें। इसके साथ अगली अपडेट ये है कि एक सऊदी नागरिक और एक मिस्री नागरिक को जो है गिरफ्तार किया गया है। अपडेट के मुताबिक बताया यह गया है कि ये लोग नकली मेकअप का सामान जो है वो बेच रहे थे। जैसा कि आपको पता है कि सऊदी अरब के अंदर नकली सामान जो है वो नहीं बेच सकते हैं, लेकिन जबकि यहाँ पर बताया यह गया है कि अगर कोई बंदा नकली सामान बेचते हुए पकड़ा जाता है तो उसको तीन साल तक कैद और दस लाख रियाल का जुर्माना किया जाएगा। इसके साथ अगली अपडेट ये है कि सऊदी पुलिस ने कार्रवाई करते हुए एक गिरोह को गिरफ्तार किया है जो कि saudi Arabia के अंदर नकली नोटों का कारोबार कर रहा था, यानी नकली नोट जो है वो मार्केटों में फैला रहा था। अपडेट के मुताबिक यहाँ पर बताया यह गया है कि इस गिरोह में चार सऊदी नागरिक शामिल हैं और इनके कब्जे से तीन लाख से ज़्यादा रियाल जो है वो जब्त किया गया है। बताया यह गया है कि ये लोग मार्केटों में जाते थे और मार्केटों से सामान जो है वो ख़रीदते थे और उनको नकली नोट दे दिया करते थे, जबकि सामान जो है वो असली ख़रीदते थे और बाद में असली सामान को वो कम कीमत पर बेच रहे थे। जब पुलिस को इस बारे में सूचना मिली, जानकारी मिली, तो पुलिस ने कार्रवाई करते हुए इन सऊदी नागरिकों को गिरफ्तार कर लिया है। इसके साथ दोस्तों अगली अपडेट ये है कि जैसा कि आपको पता है कि saudi Arabia के अंदर जो भी गैर मुल्की रहते हैं वो अब सोशल मीडिया के ज़रिए से अगर एडवर्टाइजमेंट करना चाहते हैं तो उनको लाइसेंस जो है वो मिनिस्ट्री से लेना होगा। तो अभी भी बहुत सारे गैर मुल्की अपने सोशल मीडिया के ज़रिए से एडवर्टाइजमेंट करते हैं लेकिन वो लाइसेंस नहीं लिए हुए हैं। तो अब इस पर कार्रवाई जो है वो शुरू कर दी गई है। बताया यह गया है कि दो सौ बीस खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड पर आए हैं, जिसमें से एक सौ तैंतालीस लोगों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी की गई है। तो अगर आप saudi Arabia के अंदर रहते हैं, गैर मुल्की हैं और एडवर्टाइजमेंट करना चाहते हैं अपने सोशल मीडिया के ज़रिए, तो आपको इसके लिए लाइसेंस लेना बेहद ज़रूरी होगा। बिना लाइसेंस के अगर आप करते हैं तो इस पर आपके खिलाफ एक्शन हो सकता है।
इसके साथ अगली अपडेट यह है कि सऊदी रेलवे की तरफ से अपडेट जारी करके बताया यह गया है कि रेलवे में टेक्निकल जो बंदे काम करने के लिए भर्ती किए जाएंगे उनकी जो सैलरी है वो नौ हज़ार रियाल होगी और उनको साढ़े तीन हज़ार रियाल बोनस के तौर पर मिलेगा और उनको सोशल सिक्योरिटी मिलेगी और साथ में मेडिकल इंश्योरेंस भी मिलेगा, जैसा कि आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर ये नहीं बताया गया है कि ये जो काम करने के लिए भर्ती किया जाएगा ये सऊदी होंगे या गैर मुल्की होंगे। जाहिर सी बात है इतनी सैलरी है तो इस पर सिर्फ सऊदी ही काम कर सकते हैं, गैर मुल्कियों का तो कोई चांस ही नहीं है। दोस्तों यही कुछ अपडेट थी आज की जो आप लोगों के साथ शेयर कर दी गई। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो, ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो देखने के दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक अपना ख्याल।